Welcome back my channel CAD CAM mentor. उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। फ्रेंड्स, आज हमारा powermill 2020 का ये 20वां लेसन है। आज के इस लेसन के अंदर हम स्टडी करने जा रहे हैं फीचर के अंदर Face Milling के बारे में। आप स्क्रीन के अंदर देख सकते हैं कि मैंने एक टूल पाथ जनरेट किया है जिसके अंदर हमारा एक ब्लॉक है और उस ब्लॉक के ऊपर हम मटेरियल को रिमूव करवाना चाहते हैं, क्लियर करना चाहते हैं, साफ़ करना चाहते हैं। तो powermill के अंदर ऑलरेडी Face Milling के बारे में आ, मैंने एक स्ट्रेटजी डिस्कस की थी, वो भी इसी से मिलती जुलती है। फ़र्क सिर्फ ये है कि ये जो प्रोग्राम है ये फीचर मशीनिंग के थ्रू है और वो जो प्रोग्राम था वो अलहदा से Face Milling का एक टूल पाथ था। जैसे आप कर्व मशीनिंग के अंदर आते हैं, यानी कर्व के थ्रू आप Face Milling करवाना चाहते हैं तो आप उसमें भी Face Milling करवा सकते हैं। और जब हम फीचर के अंदर आते हैं तो वहाँ पर भी हमें feature face milling की सूरत मिलती है, यानी हम मल्टीपल ऑप्शंस को यूज़ करके एक ही प्रोग्राम को बना सकते हैं, एक ही जो हमारा इसमें मिलिंग का एक ऑपरेशन है वो हम उसको कर सकते हैं। तो ये मैंने एक प्रोग्राम बनाया है। तो आज के इस ट्यूटोरियल के अंदर हम ये सीखने जा रहे हैं कि powermill के अंदर हम फीचर के थ्रू Face Milling का प्रोग्राम कैसे बना सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें, इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। तो शुरू से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इस प्रोजेक्ट को क्लोज़ कर देता हूँ और powermill के अंदर मैंने एक सिंपल सा ब्लॉक बनाया है, इसको मैं कॉपी करता हूँ और paste as a new model. तो ये हमारा जो मॉडल है वो powermill के अंदर आ चुका है। अब इसके बाद हम सबसे पहले जो काम करेंगे वो इसका ब्लॉक कैलकुलेट करवाएंगे, एक्सेप्ट। अब उसके बाद हम टूल क्रिएट करेंगे जिसका डायमीटर मैंने 20 रखा है। अगर आप इसको चाहते हैं चेंज करना तो आप चेंज कर सकते हैं। इसमें अगर आपका टूल बिल्कुल ओरिजिन के ऊपर हो और आप इसकी पोजीशन को चेंज करना चाह रहे हो तो उसके लिए आप टूल पाथ कनेक्शंस के अंदर आएंगे और यहाँ से कैलकुलेट के ऊपर क्लिक करके एक्सेप्ट कर लेंगे। तो इस तरह आपका जो टूल है वो सेफ एरिया के जा सेफ एरिया पर जाकर प्लेस हो जाएगा। अब इसके बाद टूल भी क्रिएट हो चुका। अब हम फीचर क्रिएट करेंगे। फीचर एडिटर फीचर ग्रुप्स के अंदर आएंगे और फीचर एडिटर की ऑप्शन को चूज़ करके हमें यहाँ पर क्रिएट टू डी फीचर्स के अंदर फेस, इसके ड्रॉप डाउन मेन्यू के अंदर आकर अनबाउंडेड मिलिंग फेस इसको चूज़ करना है और ओरिजिन पर लाकर क्लिक कर देना है और इसको एक्सेप्ट कर लेना है। तो ये हमारा फीचर जो है वो इस फेस के लिहाज से क्रिएट हो चुका है। इसको एक्सेप्ट करते हैं।
अब इसके बाद हमारा जो अगला काम है वो है टूल पाथ को क्रिएट करना। तो टूल पाथ को क्रिएट करने के दो तरीके हैं। आप फीचर में से भी टूल पाथ को क्रिएट कर सकते हैं और टूल पाथ्स के अंदर भी इसको बना सकते हैं। पिछले ट्यूटोरियल्स के अंदर मैंने ये बताया है कि टूल पाथ्स के अंदर से हम टूल पाथ को कैसे क्रिएट करेंगे। आज के इस ट्यूटोरियल के अंदर मैं आपको बताता हूँ कि फीचर के अंदर हम कैसे टूल पाथ क्रिएट करेंगे। आप जस्ट सिंपली राइट क्लिक करेंगे और मशीन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास वही फॉर्म ओपन हो गया जो कि टूल पाथ्स का फॉर्म था। तो फीचर मशीनिंग के अंदर आकर यहाँ से हम ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे feature face milling की, ओके करेंगे तो ये हमारे पास फॉर्म ओपन हो चुका है feature face milling का। अब इसके अंदर हमने देखना है हमारा फीचर जो है वो सिलेक्ट है, बिल्कुल सिलेक्ट है। वर्क प्लेन हमारा जो हमारा डिफ़ॉल्ट वर्क प्लेन है हम उसको ही यूज़ करेंगे। ब्लॉक हमने कैलकुलेट करवा लिया है, टूल हमने क्रिएट कर लिया है मशीन टूल, और ये आई हमारे पास ऑप्शन feature face milling की। अब इसके अंदर सबसे पहले हमें ऑप्शन मिलती है एक्स वाई एक्सपेंशन। ये है क्या, हमारे ब्लॉक से टूल कितना बाहर जाए, ये है एक्स वाई एक्सपेंशन। आप इसको अपनी मर्ज़ी से बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल इसको ज़ीरो रखता हूँ। अब उसके बाद इंगेजमेंट फीड रेट, यानी जो फीड रेट हम रखेंगे उसका कितना परसेंटेज आप इसमें रखना चाहते हैं। मैं इसमें हंड्रेड परसेंट की रखना चाहता हूँ। टॉलरेंस हम ज़ीरो पॉइंट वन रखेंगे और स्टाइल जो है वो इसमें दो ऑप्शन है, रास्टर है और ऑफसेट है। ये हमारे पास स्टेप ओवर है। स्टेप ओवर से डिटेल के बारे डिटेल से मैं बता चुका हूँ कि स्टेप ओवर होता क्या है। तो मैं इसमें स्टेप ओवर टेन रखता हूँ। जो स्ट्रोक डेप्थ है, यानी ये हमारे ओरिजिन से कितना ऊपर कटिंग को स्टार्ट करे, तो मैं यहाँ पर इसको फाइव रख देता हूँ कि हमारी जो स्ट्रोक डेप्थ है वो फाइव है। फाइव मिलीमीटर हमारे ओरिजिन से तुमने कटिंग करनी स्टार्ट करनी है, ये हमने powermill को बता दिया। अब उसके बाद स्टेप डाउन, यानी अगर फाइव हमने स्ट्रोक डेप्थ रखी तो कितने कट्स के अंदर ये हमारे फेस को क्लियर करे। अगर हम इसको वन करेंगे तो ये पाँच कट्स के अंदर हमारे फेस को क्लियर करेगा, और अगर हम दो रखेंगे तो ये तकरीबन ढाई के करीब करीब ये कट्स लेगा। तो मैं इसको वन रख देता हूँ, stroke depth one, step down one. Normally one रखते नहीं है न, जो वन है ये सॉफ्ट मटेरियल के लिए ठीक है, लेकिन हार्ड मटेरियल के लिए वन बहुत ज़्यादा है। हम इसको zero point two, zero point three के करीब करीब रखते हैं। चूँकि ये प्रैक्टिस है तो इसमें मैं आपको बता रहा हूँ कि आप स्टेप डाउन की वैल्यू इसमें ऐसे प्लेस कर सकते हैं। अब उसके बाद फिनिशिंग, तो इसमें फ्लोर फिनिशिंग यानी अगर आप इसमें फिनिश भी करवाना चाहते हैं तो आपका आखिरी स्टेप डाउन जो है उसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए।
तो अगर आप इसकी वैल्यू को 0.5 रखेंगे तो आपका जो आखिरी जो स्टेप है वो 0.5 का होगा। तो मैं इसमें 0.5 रख देता हूँ, जो फाइनल स्टेप डाउन है मेरा, क्योंकि फिनिशिंग के अंदर हम स्टेप डाउन वैल्यू कम रखते हैं। अब रास्टर की ऑप्शन आ गई। अब इसमें मेरे पास जो ऑप्शन मैंने चूज़ की है वो टू वे की यूज़ की है। आप चाहें तो वन वे यूज़ करें, नॉर्मली ज़्यादातर जो बेहतर है वो टू वे है, इसमें टाइम सेव होता है। अब इसके अंदर फिक्स्ड डायरेक्शन रास्टर एंगल है, मैंने 45 रखा है, आप 90 भी रख सकते हैं, 90 रखें, 80 रखें, ये आपकी मर्ज़ी है। अब हम इसको कैलकुलेट करवाते हैं। तो ये देखिए हमारा जो टूल पाथ है वो क्रिएट हो चुका है। अब हम इसको सिमुलेट करते हैं, सिमुलेट फ्रॉम स्टार्ट, और इसकी सिमुलेशन देखिए, ये 45 के एंगल के ऊपर रास्टर फिनिशिंग रास्टर जो है कट बनाता हुआ चल रहा है। ये था रास्टर बिहेवियर। अब इसके बाद आप देखिए हमारे पास एक और ऑप्शन है इसके अंदर, वो है ऑफसेट की। ये देखिए ऑफसेट, मैं इस ऑप्शन को चूज़ करता हूँ। तो ये देखिए ये ऑफसेट जो हमारा ब्लॉक है उसके ऑफसेट इसने टूल पाथ क्रिएट किया और इसको इसने जो है वो फाइव स्टेप्स के अंदर कंप्लीट किया। ये देखिए ये हमारा ऑफसेट बिहेवियर है। तो इस तरह आप ऑफसेट और रास्टर दोनों तरीके से Face Milling करवा सकते हैं। तो इसमें आपको मैं फाइनल स्टेप डाउन दिखा दूँ। ये देखिए हमारा फाइनल स्टेप डाउन है, ये तकरीबन वन मिलीमीटर, तकरीबन ये हाफ मिलीमीटर है, ठीक है। तो इस तरह हम फाइनल स्टेप डाउन भी रख सकते हैं फिनिशिंग के लिए। तो ये था feature face, face milling का प्रोग्राम। अब सिंपली बहुत ही आसान, अगर आप इसे कोड जनरेट करना चाहते हैं तो क्रिएट इंडिविजुअल एनसी प्रोग्राम करें और ये आपके पास एनसी प्रोग्राम के अंदर आ गया। यहाँ से आप सेटिंग के अंदर जाएंगे और मशीन ऑप्शन फाइल चूज़ करेंगे। ये मैंने ऑलरेडी फनूक यहाँ पर एक बार मैंने ब्राउज़ की थी, पिछले ट्यूटोरियल्स के अंदर आप जाएंगे तो मैंने उसमें ये प्रैक्टिस की थी, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। तो इसको एक्सेप्ट करेंगे फनूक को और यहाँ पर आउटपुट फाइल, यानी आप कहाँ पर फोल्डर को अपनी एनसी फाइल को फेंकना चाहते हैं तो आप यहाँ से उस लोकेशन को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद राइट के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपका कोड जो है वो वहाँ पर चला जाएगा। तो ये था आज का प्रोग्राम Face Milling के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको इससे काफ़ी हेल्प हुई होगी और जो feature face milling है इसके बारे में काफ़ी आपको क्लियरेंस मिली होगी। तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलते हैं एक नई स्ट्रेटजी के साथ, एक नई मालूमात के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।